हाई फ्रेंज वेल्कम टो आवर चानल विधास लाइफ स्टेंट आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप कैंवस को डिफरेंट वेज के थूँ कैसे वाल पे डिकोडेट कर सकते हो पहले मैं इस कैंवस को फोर सेक्शन में डिवाइट करके सेलो टेप लगाई हूँ फिर इसके उपर मैं स्प्रेइ पेंट की हूँ गोल्डेन कलर का थोड़ी देर ड्राई होने के बाद मैं सेलो टेप निकाल रही हूँ सारे सेक्शन का सेलो टेप मैं निकाल रही हूँ अब इसके उपर मैं सिंपल एक कोट लिखोंगी और लिखोंगी अब इस प्तिकुलर पीस इस डेडि टो प्रेस बाद वाल इस कैन्वस को मैं डिकोर कर रही हूँ विद दा हिल्प आफ न्यूस पेपर पहले न्यूस पेपर को मैं स्टक की हूँ चारो और से स्टक करने के बाद सिंपल इस पर एक रिडिक पेट के दूँ एक फिगर बना ली हूँ आप इस पे कोई भी पैटर्न ड्राउ कर सकते हो मैं इस पे सिंपल एक ब्रांच बना करके इस पे बर्द बनाई हूँ मैं बर्द के अंदर में भी फिलिंग कर रही हूँ ताकि ये ब्लाक कम्टीट ब्लाक लगने चे ये निउस्पेपर पे ज्यादा उभर के नजर आएगा एंद माई निउस्पेपर आट इस रेड़ी थर्ड कैन्वस को मैं एक प्लेइंग कार्ड का लुब दूँगी पहले मैं इसे पेंसिल से स्केच कर रही हूँ पेंसिल से स्केच करने के बाद इसमें कलर से फीलिंग करूंगी एंद इस प्लेइंग कार्ड इस रेड़ी तो प्लेइंग कार्ड इस कैन्वस को मैं डेकुरेट की हूँ अपने पुराने ओल्ड दूपट्टा के द्वारा यह जैपुरी लुक है और इस पे फुलकारी वर्क किया हुआ है पूरे दूपट्टे पे यह मेरे लिए यूजलेस हो गया था तो मैं इसे कैन्वस पे प्लेस की हूँ कैन्वस पे स्टक करने के बाद मैं नीचे पॉमपम का बॉल लगा दी हूँ और यह हमारा लास्ट कैन्वस रड़ी हो गया और यह रड़ी तो गिव यूर वाल एजयपूरी लूग जा रड़ी हो गया था था निचनल प्रीटास्टै कर्या कर्या कर्या?